नोएडा विकास प्राधिकरण के चीफ इंजीनियर यादव सिंह के मामले को और यू, यूपी के खनन मंत्री गायत्री प्रसाद के खिलाफ मोर्चा खोलने वाली Nutan Thakur हमारे साथ हैं। इन्होंने अपनी पीआईएल और आरटीआई के ज़रिए कई ऐसे खुलासे किए हैं जो काफ़ी अहम हैं। नूतन जी हमारे साथ इनसे बात करेंगे। आप एक महिला हैं और एक सक्रिय आरटीआई कार्यकर्ता भी हैं, पीआईएल भी दाखिल करती हैं। एक महिला होने के नाते आपको क्या कभी ऐसा खतरा महसूस होता है कि जैसे कि कोई आपके पीछे पड़ गया हो, कोई आपको जो है नुकसान पहुँचाना चाहता हो?
सर देखिए, मुझे कभी महिला होने के नाते खतरा हुआ हो ऐसा तो कभी महसूस नहीं हुआ। ये ज़रूर है कि जो काम मैं करती हूँ transparency, accountability, human right issues, तो उन चीज़ों को लेके कई बार ऐसे होते कि ज़ाहिरा तौर पे किसी की मदद करती हूँ या कोई मुद्दे उठाती हूँ तो किसी न किसी प्रभावशाली व्यक्ति की नाराज़गी भी साथ में जुड़ जाती है, क्योंकि उनको लगता है कि उनके इंटरेस्ट हार्म हो रहे हैं।
यादव सिंह के केस में आपको कब ऐसा लगा कि यहाँ पे कुछ गड़बड़ चल रहा है?
सर देखिए, यादव सिंह प्रकरण में जो गड़बड़ी है वो मैं कहूँगी हर आदमी अवेयर था, लेकिन उसके साक्ष्य नहीं थे, क्योंकि कोई भी इंडिविजुअल व्यक्ति या समाज का आदमी अगर कहता है कि फलां व्यक्ति ने गड़बड़ी की है तो उसके साथ वो भरोसा नहीं किया जाता है। लेकिन जब कोई अथॉरिटी उस चीज़ को देखती है तो चीज़ें सामने आती है। यादव सिंह प्रकरण में भी कई बार पहले भी मामले चले, कई शिकायतें लोगों के द्वारा की गई, लेकिन हर बार क्लीन चिट मिलती रही। यहाँ मैं कहूँगी कि जाँच एजेंसीज भी कई बार होती हैं, वो फेयर जाँच नहीं करती हैं या कहीं दबाव में आ जाती हैं। शायद यही वजह रही कि उत्तर प्रदेश में तमाम जाँच एजेंसीज, यहाँ तक कि मेरी जानकारी के अनुसार यादव सिंह के खिलाफ लोकायुक्त में भी शिकायत की गई थी, किसी भी तरीके की फाइंडिंग नहीं आई, ख़त्म हो गया। सीबीसीआईडी ने जाँच की, उन्होंने भी क्लीन चिट दे दी। लेकिन उसके बाद यादव सिंह के यहाँ इनकम टैक्स की रेड पड़ी और रेड के दौरान तमाम चीज़ें मीडिया में आई कि कई काफ़ी संपत्ति होने की बात आई, कई काफ़ी सारी चीज़ें बरामद हुई, लेकिन उसके बाद भी गवर्नमेंट की तरफ से उतनी चीज़ें सामने आने के बाद भी कोई भी एक्शन नहीं लिया गया। तो ये चीज़ मुझे परेशान कर रही थी। और साथ में ये भी था कि जब सीबीआई की रेड पड़ी उस दौरान आ, आ, इस केस को जितनी चीज़ें भारी मात्रा में संपत्ति होने की बात सामने आई और ब्लैक मनी के इन्वॉल्वमेंट की बात सामने आई, तो ये आया कि एसआईटी है जो ब्लैक मनी वापस लाने के लिए बनी हुई है, उसने कहा कि हम भी इस इशू को टेकअप करेंगे और एसआईटी भी इसको देख रही थी। और साथ ही इन्फोर्समेंट डायरेक्टरेट ने भी कहा कि ब्लैक मनी इन्वॉल्व है तो इस इशू को हम भी टेकअप करेंगे। लेकिन इसके बाद भी राज्य सरकार के द्वारा उनका निलंबन तक नहीं किया गया, यादव सिंह का कोई कार्रवाई नहीं की गई।
तो मुझे जो चीज़ परेशान कर रही थी वो ये थी कि तीन जाँच एजेंसीज ऑलरेडी उनकी जाँच कर रही है, लेकिन हर एक जाँच एजेंसी के दायरे अपने बने हुए हैं। जैसे इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है, वो केवल इनकम टैक्स से संबंधित मामले देखता है कि अगर टैक्स चोरी हुई है तो उनकी जाँच वहीं तक सीमित रहती है, वो टैक्स अपना जितने की चोरी अगर सामने आती है तो लेके मामला ख़त्म हो जाता है। ईडी की भूमिका भी तब आती है जब ब्लैक मनी की बात सामने आए और वो वापस लाने का काम करते हैं। और ठीक इसी तरह की चीज़ एसआईटी जो बनी थी वहाँ भी इसी पर्पस से बनी हुई थी, लेकिन इन सबको कोरिलेट करके जो मिसयूज़ ऑफ अथॉरिटी है और घोटाले कितने मात्रा में यादव सिंह के द्वारा किए गए उस पोस्ट पे रहते हुए, कोई जाँच एजेंसी के दायरे में ये चीज़ नहीं आ रही थी। तो मुझे लगा कि इसके लिए जब तक सीबीआई से जाँच नहीं होगी तब तक सारी चीज़ जो है फैक्ट इस मामले के निकल के नहीं आएँगे। लेकिन मेरे साथ समस्या थी कि जब तीन एजेंसी ऑलरेडी जाँच कर रही है और राज्य सरकार उस पर कुछ कर नहीं रही थी, तो जब मैं कोर्ट में इस मामले को सीबीआई जाँच के लिए लेके जाऊँगी तो मेरे पास आधार क्या होंगे कि आखिर जब तीन तीन एजेंसी जाँच कर रही है तो सीबीआई जाँच क्यों कराई जाए। तो इस मामले में मैं कहूँगी कि मेरी बेटी है, वो भी लॉ स्टूडेंट है और उसने मदद की और उसने मुझे केस लॉ दिया ढूंढ के और बताया कि इसमें या इस ग्राउंड पे आप सीबीआई जाँच के लिए जा सकते हैं, क्योंकि सारे के बावजूद भी सुप्रीम कोर्ट ने कहा है कि कई ऐसे मामले हैं जिस पे बाहर विदेशी इन्वॉल्वमेंट की बात हो और कई जगहों से जाँच की बात हो, रेयर मामला हो, तो वहाँ सीबीआई को केस हैंडओवर किया जा सकता है। तो उसको लेते हुए, आधार बनाते हुए मैंने हाई कोर्ट में रिट याचिका दायर की कि तीनों एजेंसी जाँच कर रही है, लेकिन इसके बाद भी जब तक सीबीआई इसकी जाँच नहीं करेगी तब तक पूरी जो घोटाले और गड़बड़ी हुई है उसकी सच्चाई सामने नहीं आ पाएगी। और जब इसको पीआईएल को मैंने फाइल किया, फाइल हुई, कोर्ट में जवाब देना था तो राज्य सरकार के द्वारा तो यादव सिंह का नीलम कोर्ट को सूचित किया गया कि हमने उनको सस्पेंड कर दिया गया है और जो भी कार्रवाई है हम कर रहे हैं डिपार्टमेंटल इंक्वायरी। लेकिन उससे ज़्यादा चूँकि पीआईएल फाइल की उसके बाद वो कार्रवाई भी हुई। फिर जब अगली हियरिंग आई उस मामले में तो राज्य सरकार के द्वारा एक, चूँकि मैंने कहा था दो चीज़ें कही थी कि एक तो सीबीआई जाँच हो और दूसरा मैंने ये मांगा था कि एक जुडिशियल कमीशन बनाई जाए, क्योंकि कोई भी एक व्यक्ति अपने सेवा में इतना बड़ा नहीं हो सकता है अकेले अपने बूते कि वो इतनी गड़बड़ी करे और छुपा रह पाए बिना किसी संरक्षण के। इतने बड़े पैमाने पे corruption को नहीं अंजाम दिया जा सकता। तो अपने पूरे समय में कोई व्यक्ति यादव सिंह जैसा कैसे बनता, तो न्यायिक आयोग इस चीज़ की जाँच करे और सुझाव दे कि इन स्थितियों से कैसे निपटा जा सकता है।
जी, तो इस पे राज्य सरकार ने एक न्यायिक आयोग बना दिया कि उनको सीबीआई को केस हैंडओवर नहीं करना पड़े और हर बार वो सीबीआई जाँच से बचती रही। अंत में हाई कोर्ट ने आदेश दिए सीबीआई जाँच के, तो सरकार सुप्रीम कोर्ट चली गई उनको बचाने के लिए। वहाँ से जब सुप्रीम कोर्ट ने मामले को खारिज कर दिया तब जाके अंत में सीबीआई जाँच शुरू हो पाई।
आपने खनन मंत्री गायत्री प्रसाद के जो है ऊपर जो है डायरेक्ट शिकायत किया कि खनन घोटाले में जो है इनकी इन्वॉल्वमेंट है। आपको कैसे लगा कि जो है ये इस घोटाले में शामिल है?
जैसे देखिए, मैंने जब शिकायत की थी, मुझसे पूरी शिकायत की पृष्ठभूमि ये थी कि मुझसे पहले एक कोई ओम शंकर द्विवेदी हैं, उन्होंने लोकायुक्त के यहाँ शिकायत की और तमाम तथ्य दिए कि उनकी संपत्ति आय से ज़्यादा है और तमाम ऐसे लोगों के नाम उस शिकायत में बताए गए जिनके नाम से उन्होंने संपत्ति रखी हुई है। और ये भी था कि चूँकि कुछ समय पहले तक Gayatri Prasad Prajapati ji BPL card holder थे, तो शिकायत का एक बिंदु ये था कि और उसके बाद इतनी संपत्ति कैसे आ गई मंत्री बनने के बाद। लेकिन अचानक अगली सुनवाई के दौरान शिकायतकर्ता ने लोकायुक्त के समक्ष ये कहा कि वो अपनी शिकायत वापस लेना चाहता है, वो इस अपने केस को, शिकायत को आगे परसू नहीं करना चाहता। जिस पे लोकायुक्त के द्वारा ये कहा गया कि एक बार शिकायत का प्रावधान है, शिकायत आ गई तो भले ही इतनी गंभीर शिकायत है कि भले ही शिकायतकर्ता सामने नहीं हो, लेकिन उसके बाद भी हम जाँच जारी रखेंगे। उसके बाद मेरे द्वारा शिकायत दी गई और ये कहा गया कि आपके द्वारा जो जाँच की जा रही, जो फैक्ट आए हैं, तो वो संपत्ति जब तक आप सोर्स नहीं जानेंगे कि संपत्ति कहाँ से आई है, तब तक आपकी जाँच समग्रता में नहीं हो पाएगी। और मैंने ये कहा कि जो संपत्ति है वो illegal mining source of income है उसका, और जब तक आप पूरे प्रदेश में जिस तरीके से अवैध खनन हो रहा है और उस पर उगाही हो रही है उसको नहीं जांचेंगे अवैध खनन को, तब तक आपकी ये जाँच पूरी नहीं हो पाएगी। और मैंने अपनी शिकायत में कहाँ किस तरीके से खनन हो रहा है, किस तरीके से पैसे की उगाही होती है, कहाँ उगाही होती है, ये सारे फैक्ट्स मैंने अपनी शिकायत में दिए।
आपने कहा कि गायत्री प्रसाद के खिलाफ शिकायत करने की जो है भुक्तभोगी <laughs> आप भी हैं, ऐसा क्या हो गया कि जो है आप अपने आप को ऐसे कर रही हैं?
से देखिए, चूँकि अवैध खनन की शिकायत जब मैंने की थी तो करते ही, जैसा मैंने पहले ही बताया, धमकी आई। धम धमकी में यही कहा गया कि आपको जो भी करना है आप, लेकिन उनके प्रॉपर्टी संबंधी और बाकी चीज़ों के बारे में बातें ना कहिए, नहीं तो चूँकि आपके, और ख़ास करके मुझे ये भी ताकीद की गई कि आपके पति सरकारी सेवा में भी हैं तो आ, उस चीज़ को भी समझ लीजिए कि वो मुश्किल में आ जाएँगे और आप पे भी असर होगा। फिर भी मैंने अगले बार जैसे ही मैं साक्ष्य देने लोकायुक्त के यहाँ गई, एक अगले, उसके अगले दिन मुझे पता लगा कि किसी महिला ने महिला आयोग में शिकायत की है कि किसी महिला को से मैं गाजियाबाद में मिली और मैंने नौकरी के लिए बुलाया और फिर मेरे पति के पास मैंने भेजा कि वो इंटरव्यू लेंगे और उन्होंने उसके साथ रेप किया। जब ये चीज़ मेरी जानकारी, ये भी एक पत्रकार के माध्यम से ही मेरी जानकारी में आया कि इस तरह की शिकायत आई है। तो सुनते ही मैं समझ गई, क्योंकि मैं कभी किसी गाजियाबाद मेरा वैसे भी बहुत कम जाना हुआ है, इक्का दुक्का बार गई भी हूँ तो किसी महिला से ऐसी मुलाकात हुई हो मेरी यादाश्त में नहीं है। तो मैं महिला आयोग गई और मैंने यही कहा कि मैं किसी को जानती नहीं हूँ और पूरी तरह, और जो शिकायत भी दी गई थी उस पर कोई समय, कोई तारीख कुछ भी नहीं था, केवल मेरा, मेरे पति का नाम और मेरे घर का पता। इतनी चीज़ मैं कहूँगी सही थी, बाकी सारी चीज़ें गलत थी। लेकिन वहाँ जब गई तो उन्होंने कहा कि हमारे पास शिकायत आती तो हम क्या करें, हम तो देखेंगे ही। तो मैंने कहा कि तो ठीक है, जब आप, मैं भी शिकायत दे रही हूँ, मैं भी महिला हूँ, मेरी शिकायत को भी आप दोनों को क्लब करके देखिए और इसकी जांच करिए, क्योंकि जब आपको, आपके पास शिकायत आई देखना है तो मैं भी शिकायत कर रही हूँ कि गलत शिकायत है और फर्जी फंसाने की फला कारण से कोशिश हो रही है और महिला आयोग का पॉलिटिकल मिसयूज़ होने से बचाइए। लेकिन उसके बाद भी जो बातें कही गई, क्योंकि महिला आयोग में भी संज्ञान तो बाद में लिया गया, पहले उस चिट्ठी को मीडिया में सर्कुलेट किया गया कि इस तरह की चीज़ें आई हैं। जब मैंने आपत्ति की उसके बाद कुछ दिन बाद फिर जब कुछ नहीं हुआ तो हर फोरम पे मैं अगले दिन ही डीजीपी के यहाँ भी गई, अपने पति को भी साथ लेके कि साहब ये आरोप ऐसा है जिस पे आरोपी व्यक्ति के पास भी कोई साक्ष्य नहीं होता है कि वो बेकसूर है, महिला अगर कोई कह रही है तो बचाव के क्या उपाय हो सकते हैं। और दूसरा हमें ये भी डर था कि कहीं इसके बाद उस महिला के साथ भी कोई घटना दुर्घटना हो जाए और उसके आरोप भी हम पे लगा दिए जाएं। तो मैंने यही रिक्वेस्ट की थी कि एक तो मेरे पति का मेडिकल करा दीजिए, ताकि अगर रेप हुआ होगा तो उस महिला ने भी अपने बचाव के लिए कुछ तो उपाय किए होंगे और तत्काल की घटना कब की है उसने बताई नहीं है, लेकिन कुछ तो निशान जब मेरी जानकारी में आया है तो शरीर पे होंगे। तो आप एक तो इनका मेरे पति का मेडिकल करा दीजिए, उस महिला को भी सुरक्षा दीजिए कि कल को कोई बात उसके साथ हो जाती है तो उसके आरोप भी हम पे न लगे और महिला के भी मेडिकल वगैरह जो भी प्रोसेस है वो कराइए और एफआईआर हमारी दर्ज करिए कि इस तरीके से फर्जी फंसाने की कोशिश हो रही। लेकिन दुर्भाग्यवश हमारी शिकायत पे कोई कार्रवाई नहीं हुई। राज्यपाल के यहाँ भी दिया, मुख्यमंत्री के यहाँ भी एप्लीकेशन दी, जो भी हर संभव फोरम हो सकता वहाँ मैंने इस चीज़ को दिया, लेकिन कहीं कोई सुनवाई नहीं हुई। कुछ समय बाद फिर पता लगा कि उसी महिला के द्वारा तमाम मुकदमे कराए जा रहे हैं कि हम लोग धमकी दे रहे हैं कि वो अपने मामले को परसू नहीं करे और कोर्ट के सामने उपस्थित नहीं हो, उसके लिए उसको डरा धमका रहे हैं। तो फिर मैंने आरटीआई से कई सारे फैक्ट्स निकलवाए, उसके निकाले, तो कई सारी ऐसी चीज़ें दिखी जो एपरेंट ही ये दिख रहा था कि एक तो कई एप्लीकेशंस जो दिए गए, एप्लीकेशन में अलग-अलग तरह की बात कही गई थी, कई जगह राइटिंग भी मैच नहीं हो रही थी, कुछ कॉल डिटेल्स मिले जो धमकी का मुकदमा हमारे ऊपर कराने कंप्लेन केस की गई थी, उस पर पुलिस ने जब विवेचना की तो कॉल डिटेल निकाला तो उस पर उस महिला के हमारे घर के आसपास कहीं लोकेशन नहीं पाया गया, कोई बातचीत नहीं थी। और उस पर खास करके जब वो जब मैंने कोर्ट से उसको निकाला निकाला जब, तो एक ऐसा नंबर दिखा जिस नंबर से कई बार बातें हो रही थी और वो नंबर भी महिला उस जिसने आरोप लगाया था और उस महिला की महिला आयोग की अध्यक्षा का वो ना कि एक सदस्य हैं अशोक पांडे, जिसके पास हमारी कंप्लेन गई थी, उन्हीं के नंबर थे जिससे लगातार उस महिला के दो दिन में, दो तीन दिन के अंदर जो कॉल डिटेल पुलिस ने निकलवाए थे, उसमें लगभग 11 से 12 बार मैं मिस कर रही हूँ, बातचीत थी। यहाँ तक कि वो महिला बाद में जब पुलिस थाने में धमकी का कंप्लेन देने गई थी, उस दौरान भी उनकी महिला आयोग की सदस्या से बात हुई थी। तो इन सारे तथ्यों को लेके फिर मैंने एफआईआर के लिए दिया तहरीर की इस तरीके से हमें फर्जी फंसाने की कोशिश हो रही है और चूँकि हमारी किसी से दुश्मनी नहीं थी और ये सारी चीज़ें अवैध खनन की शिकायत के बाद ही आई थी और पहले धमकी भी मिल चुकी थी। तो इन सारी चीज़ों को लेते हुए मैंने एक एफआईआर के लिए तहरीर दी जो दर्ज नहीं हुई और काफ़ी प्रयास के बाद कोर्ट के आदेश देने के बाद वो एफआईआर दर्ज हुई, लेकिन दर्ज भी हुई उसको छुपा के रखा गया, हमें बताया नहीं गया। जब मैं कोर्ट में जाते रही, कोर्ट में प्रोसेस होता है कि जब आप वहाँ जाते हैं कि एफआईआर दर्ज हो तो कोर्ट एक रिपोर्ट मंगाती है कि इस मामले में एफआईआर दर्ज है या नहीं है। जब रिपोर्ट जिस तारीख को मांगी गई थी तब थाने से ये बताया गया कि हमने तो फला तारीख को ही रिपोर्ट दर्ज कर लिया था। और उस रिपोर्ट के जब मेरे संज्ञान में आया तो मैंने इस चीज़ को फिर मीडिया में दिया कि फला दिया था, लेकिन आज पता लगा कि इतने तारीख को ही एफआईआर दर्ज हो गई।
यानी कि अगर ये कहा जाए कि मंत्री के खिलाफ शिकायत किया गायत Nutan Thakur ने और सज़ा मिली जो है अमिताभ ठाकुर को।
जी बिल्कुल, चूँकि शिकायत मैंने की थी, परसों भी मैं कर रही थी। इतना ज़रूर है कि कई ऐसे मामले भी, चूँकि मेरे पति भी सरकारी सेवा में होने के बाद भी आ, मैं कहूँगी सामाजिक सरोकार भी रखते हैं, जैसा हर आम आदमी रखता है और आ, मैं कहूँगी कि हर भारतीय नागरिक को रखना भी चाहिए। और अगर उनके पास कोई जिसकी शिकायत या वो पीड़ित है और शिकायत पुलिस के द्वारा नहीं सुनी जाती रही है या वो प्रताड़ित महसूस करता रहा और मेरे पति के पास मदद के लिए आया, उन्होंने मदद की। तो कई ऐसे मुद्दे भी रहे जिस पे मेरे पति के द्वारा मदद की गई, जो शायद आ, मंत्री जी को मैं नहीं कहूँगी, और भी वरिष्ठ अधिकारी कह लीजिए और प्रशासनिक व्यवस्था में और वर्तमान जो समाजवादी पार्टी की सरकार है उनको वो चीज़ें शायद पसंद नहीं आ रही थी। तो एक प्रजापति का मामला तो था ही, उसके साथ भी कुछ ऐसे मुद्दे भी थे। यादव सिंह का मामला भी मैं कहूँगी, क्योंकि अवैध खनन की शिकायत और ये दोनों शिकायत लगभग आसपास मैंने की थी। और जिस तरीके से यादव सिंह मामले में भी बड़े-बड़े राजनीतिक लोगों के प्रश्रय की बात आ रही है, तो ये सारा चीज़ मुझे लगता है कि एक साथ मिलके इतने बड़े पैमाने पे चूँकि था कि शायद अगर हमें क्रश करने की कोशिश नहीं की गई तो हम कुछ और ऐसे मुद्दे उठाए जिससे सरकार में बैठे लोगों का नुकसान हो, तो हम मैं कहूँगी कि ये सब हमारा मुंह बंद कराने की कोशिश के रूप में ये सारे चीज़ें की गई।
आपने जो है एस टी एस सी आयोग को लेकर के, उसके अध्यक्ष को लेकर के एक शिकायत दर्ज कराई थी। आपको जैसे कि अब यहाँ पे गठन भी हो गया है और एस टी एस सी के आयोग के अध्यक्ष भी हैं, तो इस आयोग के गठन होने के बाद जो है जो दलितों की शिकायत आती है उनमें कितना इम्प्लीमेंटेशन होता है, कितना उनके साथ जस्टिस होता है?
तो काफ़ी टाइम से, एक डेढ़ साल से उत्तर प्रदेश में एस सी एस टी कमीशन में अध्यक्ष और सदस्य सभी के पद खाली चल रहे थे। तो मैंने एक कंप्लेन एस टी एस टी आयोग में दी थी। उत्तर प्रदेश में थाना जितने पुलिस स्टेशंस हैं वहाँ तैनाती को लेके, थानाध्यक्षों की तैनाती को लेके एक सर्कुलर था जिसपे किस जाति के कितने थानाध्यक्ष होंगे संख्यावार, वो जिले में वो गवर्नमेंट जियो था कि उसी के अनुपात में तैनाती होनी चाहिए थी। उस जियो का काफ़ी वायलेशन हो रहा था और ज़्यादातर जगह थे जहां पालन नहीं हो रहा था। एक जाति विशेष के लोग तैनात थे, एस सी एस टी के बहुत कम आ, आ, लोगों की तैनाती थी। तो मैंने एस सी एस टी आयोग में शिकायत की। जब शिकायत की तो पता लगा यहाँ तो साल भर से सारी जगह ही खाली है, जांच कौन करेगा। तो फिर मैंने एक रिट पिटीशन फाइल की इलाहाबाद हाई कोर्ट की लखनऊ बेंच में, जिसके बाद से आयोग में अध्यक्ष और सदस्य की नियुक्ति हुई।